Good evening everyone. So my dear friends, सबसे पहले वेलकम मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए। बेसिकली इस सेशन के अंदर हम RPSC Lectureship Exam, जो असिस्टेंट Professor एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आया है, उससे रिलेटेड डिस्कशन करेंगे। जो लोग भी कनेक्ट हो रहे हैं इस वीडियो को लाइक कर ले ताकि इसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको बाद में अवेलेबल रहे, आप जब चाहें इस वीडियो को वापस देख पाएँ। सो, आज का हमारा जो डिस्कशन का मुद्दा है, जो टॉपिक है जिसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं, basically it is related with an RPSC College lecturer exam, या हम ये भी कह सकते हैं RPSC College assistant Professor exam, जिसका नोटिफिकेशन अभी अभी रिलीज हुआ है। एंड माय डियर फ्रेंड्स, आपको पता है कि जो उसके फॉर्म है वह नाइन्थ नवंबर से भरना स्टार्ट होंगे। नाइन्थ नवंबर से लेकर जो एट्थ दिसंबर है इसके बीच में आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए RPSC की वेबसाइट पर डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दे रखी है, तो आप rpsc dot rajasthan dot gov dot in website पर जाकर इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सो सबसे पहले इस एग्ज़ाम के लिए या इस एग्ज़ाम में अपीयर होने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, इस बात को डिस्कस करते हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है कि whether they are eligible और नॉट। तो ध्यान से सुनिएगा, जिनको पता है वो थोड़े टाइम के लिए स्किप कर सकते हैं, पर जिनको नहीं पता है, जो नए हैं, फ्रेशर्स हैं, इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जो पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो थोड़ा ध्यान से सुने। क्वालिफिकेशन के अंदर जो फर्स्ट पॉइंट दे रखा है that a student must have a good academic record with at least 55% marks in the post graduate या मास्टर्स डिग्री, जो पीजी डिग्री है, जो एमएससी बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जो जिसमें भी आप एमएससी कर रहे हैं, जनरल स्टूडेंट्स के लिए आपके 55% होना ज़रूरी है। जो बाकी की ओबीसी हो गया, नॉन क्रीमी लेयर हो गया, एससी, एसटी, उसके अंदर रिलैक्सेशन 5% का दे रखा है, उसको वापस आप RPSC की वेबसाइट पर जाकर एक बार देख लें। बट जनरल स्टूडेंट्स के लिए पहला जो शर्त है कि एमएससी जिस दिन भी उसकी कंप्लीट हो, हो सकता है आज वो एमएससी के फाइनल के अंदर आए हैं या जस्ट प्रीवियस के एग्जाम्स उन्होंने दिए हैं सेकंड सेमेस्टर के और थर्ड सेमेस्टर में आए हैं, तो अभी उन्हें नहीं पता कि उनका कितना परसेंटेज बनेगा मास्टर्स में, लेकिन जिस दिन भी आप फाइनली इंटरव्यू देने जा रहे हैं उस दौरान आपके मास्टर्स डिग्री में 55% होने चाहिए, पहली शर्त। पर यही एकमात्र शर्त नहीं है, यही एक कंडीशन नहीं है।
सेकंड इंपॉर्टेंट जो है that is, इसमें बात लिखी है गुड एकेडमिक, क्योंकि आप देखें ना इसमें दो चीजें लिखी हुई, एक गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की बात की गई है और दूसरी रेलिवेंट सब्जेक्ट की बात की गई। तो इन दोनों चीजों को हम थोड़ा सा और ध्यान से इन्वेस्टिगेट करते हैं, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे स्टूडेंट्स हमेशा क्वेश्चंस पूछते रहते हैं। देखो, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड का मतलब जनरल स्टूडेंट के लिए मास्टर्स के अंदर 55% होना चाहिए, एस सी एस टी में बात करेंगे तो 5% का रिलैक्सेशन है तो 50% होगा। सो मास्टर्स डिग्री में 55%, इसमें कोई रिलैक्सेशन नहीं है। सेकंड कंडीशन ये है कि जो टेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास और ग्रेजुएशन यानी बीएससी, टेंथ, ट्वेल्थ और बीएससी तीनों का एवरेज मिलकर मिनिमम 55% होना चाहिए, तीनों के मार्क्स जोड़ने के बाद। ये वापस मैं जनरल स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहा हूं, एस सी एस टी बाकी जो आप कैटेगरीज है उनके हिसाब से रिलैक्सेशन दे रखा है। और अगर कहीं पर ग्रेस जुड़ा हुआ है किसी भी टेंथ ट्वेल्थ में तो ग्रेस के मार्क्स हटाने के बाद 55% आपके होने चाहिए। फिर एक शर्त और भी जोड़ दी कि एवरेज तो 55% ठीक है, लेकिन ग्रेजुएशन के अंदर एटलीस्ट 50% मार्क्स होना चाहिए। यानी एवरेज आपका 55% हो रहा है पर ग्रेजुएशन में आपके 42% या 48% है तो फिर आप एलिजिबल नहीं है। ग्रेजुएशन के अंदर एक राइडर लगा रखा है कि graduation must be 50%, post graduation में 55%, ग्रेजुएशन में 50%। एक और राइडर भी यहां पर लगा रखा है कि टेंथ या ट्वेल्थ में दोनों में से किसी एक के अंदर 50% से ज्यादा होने चाहिए। यानी अगर टेंथ में आपके 49% है और ट्वेल्थ में आपके 52% है तो it's you are in a good academic record. हाँ, दोनों के अंदर 50% से कम है और फिर भी आपका एवरेज 55% से अबव बन रहा है क्योंकि बीएससी में आपने 89% या 80 90% बना लिए तो फिर आपको कंसिडर नहीं किया जाएगा। ये RPSC की वेबसाइट पर गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की परिभाषा है। क्या मास्टर्स में 55 डिग्री, टेंथ ट्वेल्थ बीएससी का मिलाकर एवरेज 55%, बीएससी में कम से कम 50% हो, टेंथ और ट्वेल्थ में मतलब टेंथ ट्वेल्थ और बीएससी इन अदर वर्ड्स दो एग्जाम में कम से कम आपके पास 50% होने चाहिए और एवरेज 55% होना चाहिए। ऑल्दो ये गुड एकेडमिक रिकॉर्ड हमेशा ही कोर्ट के लफड़ों में रहा है, चैलेंजिंग रहा है, हो सकता है आने वाले टाइम में इसमें कुछ रिलैक्सेशन आ जाए, चेंजेस आ जाए, पर अभी जो कंडीशन उसके हिसाब से मैं ये बात कर रहा हूँ, ठीक है। हालांकि मुझे पता है मेरे जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर देख रहे हैं वह इस क्राइटेरिया को, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड वाले क्राइटेरिया को आसानी से क्लियर कर रहे हैं। हमारे साइंस के स्टूडेंट्स में कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं आती गुड एकेडमिक रिकॉर्ड में, जनरली आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है, ठीक है।
फिर बात की गई है कि your masters degree should be in a relevant subject. Relevant subject से मतलब है कि अगर आप फिजिक्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एमएससी फिजिक्स में होनी चाहिए, अगर जूलॉजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एमएससी जूलॉजी के अंदर होनी चाहिए, अगर आप बॉटनी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो MSc should be in botany. इसी तरीके से अगर आप केमिस्ट्री में अप्लाई कर रहे हैं तो केमिस्ट्री के अंदर होनी चाहिए, रेलिवेंट सब्जेक्ट में होनी चाहिए। कई सारे स्टूडेंट्स ने ये पूछा कि मैं एमएससी बायोटेक्नोलॉजी या एमएससी माइक्रोबायोलॉजी मैंने कर रखी है, क्या मैं इस RPSC एग्जामिनेशन का फॉर्म भर सकता हूँ? फॉर्म भरने से आपको कोई रोकता नहीं है, बट पिछले बार का जो एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स का, उनके हिसाब से उनको फाइनली इंटरव्यू के अंदर अलाउ नहीं किया गया था। हालांकि मेरा मानना है कि बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, लाइफ साइंसेस के रेलिवेंट सब्जेक्ट ही है, उनको अलाउ करना चाहिए, पर मेरे मानने से, आपके मानने से कुछ नहीं होगा। हाँ, इसके लिए आप बायोटेक, माइक्रोबायोलॉजी के स्टूडेंट्स को लड़ाई लड़नी पड़ेगी कि वो किस रेलिवेंट सब्जेक्ट में आकर फिट होते हैं। लेकिन जिन्होंने एमएससी बॉटनी कर रखी है, एमएससी जूलॉजी कर रखी है, एमएससी केमिस्ट्री है, एमएससी फिजिक्स है, एमएससी मैथ्स है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। That is basically the relevant subject. ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी को थोड़ा सा और प्रयास करने पड़ेंगे कि वह किसी रेलिवेंट सब्जेक्ट में आ सके, RPSC को रिक्वेस्ट करें, जो भी कानूनी तरीका है उसका इस्तेमाल कर कर, क्योंकि बाकी स्टेट्स में जैसे मध्य प्रदेश वगैरह में उनको रेलिवेंट सब्जेक्ट्स में माना जाता है। खैर, उस बात पर मैं डिबेट नहीं करना चाहता, बट अभी की स्थिति यह है कि अगर आप एमएससी बायोटेक या एमएससी माइक्रोबायोलॉजी है, पिछले एग्जाम में उनको कंसिडर नहीं किया गया था। ठीक है, इवन बायोकेमिस्ट्री को भी कंसिडर नहीं किया था, जैसे आरती गुप्ता ने पूछा है। तो बायोकेमिस्ट्री हो गया, एग्रीकल्चर स्टडीज हो गया, एनवायरमेंटल स्टडीज हो गया, इनको बॉटनी जूलॉजी में कंसिडर नहीं किया गया था। Then good academic record in relevant subject के अलावा अगला जो कंडीशन है वह है कि आपके पास या तो SET होना चाहिए या NET होना चाहिए। और क्योंकि आपको पता है Rajasthan में तो SET हुआ हुआ एक अरसा बीत गया है, ज़्यादातर मेरे स्टूडेंट्स अभी करंट वाले हैं, उनका इन अदर वर्ड्स उनके पास NET की डिग्री या NET का सर्टिफिकेट है वह होना चाहिए, वो नॉर्मल NET हो, जेआरएफ हो। अगर NET जेआरएफ नहीं है तो एक दूसरी चॉइस है और के अंदर कंपल्शन नहीं है, either you must have a NET और SET, NET और SET नहीं है तो you must be having a PhD degree, और ध्यान रखें पीएचडी डिग्री अवॉर्डेड होनी चाहिए, and that's too also according to the UGC regulation 2009। UGC regulation 2009 का क्या मतलब है, जो भी स्टूडेंट पीएचडी कर रहे हैं उनको अच्छी तरीके से पता है, इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताना चाहता।
ठीक है। नाउ एज मिनिमम 21 और मैक्सिमम एज है वह 40 इयर्स की। कुछ जगहों पर रिलैक्सेशन दे रखा है कैटेगरीज में, और 3 साल का, क्योंकि लास्ट 3 साल से इस एप्लीकेशन निकल नहीं रहा था तो 3 साल का और जनरल कैटेगरी में भी रिलैक्सेशन है, पर उसके लिए एक बार आर, RPSC की वेबसाइट को जरूर देखें। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट बात, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ये लगता है कि अभी मैं एमएससी फाइनल में हूँ, अभी मेरा नेट एग्जाम क्लियर ही नहीं हुआ, तो मैं इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कैसे करूं। बट माय डियर फ्रेंड्स, ध्यान रखें, आपको एमएससी की डिग्री आज नहीं चाहिए, आपको नेट का सर्टिफिकेट आज नहीं चाहिए। जो RPSC की गाइडलाइंस हैं उसके हिसाब से आपको masters degree on the first day of interview चाहिए, आपको नेट का certificate first day of interview चाहिए, और अगर आप नेट नहीं पीएचडी कर रहे हैं तो आपकी पीएचडी अवार्ड हो जानी चाहिए up to the first date of interview. अभी इंटरव्यू की कोई डेट नहीं है, it may take 6 months, interview होने में 1 साल भी लग सकता है। यानी मेरी सलाह है कि जो भी एमएससी फाइनल ईयर में अभी स्टूडेंट्स हैं या जिन्होंने फाइनल कर ली है लेकिन नेट एग्जामिनेशन क्लियर नहीं हुआ है, या जो पीएचडी कर रहे हैं, पीएचडी के सेकंड ईयर में हैं, उनको लग रहा है कि 1 साल में उनकी पीएचडी अवार्ड हो जाएगी, तो वह इस फॉर्म को जरूर भरें। ठीक है, क्लियर हो जाना चाहिए। एमएससी फाइनल वाले अप्लाई कर सकते हैं, नेट नहीं है पर आप में जज्बा है कि आप नेट क्लियर कर लेंगे, पीएचडी अभी कंप्लीट नहीं हुई है पर आपको यकीन है कि आपकी पीएचडी इंटरव्यू से पहले कंप्लीट हो जाएगी, तो आपको इस फॉर्म को जरूर भरना चाहिए। हाथ पर हाथ धर कर ना बैठे, ठीक है, फॉर्म जरूर भरें। हद से क्या होगा, रिजेक्ट ही होगा, और रिजेक्ट होगा नहीं क्योंकि RPSC की वेबसाइट पर लिखा हुआ है if you are appearing और going to appear in your final year then you can apply for this examination. ठीक है, ज्योत्सना माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक, इनके बारे में बताया है, पिछली बार कंसिडर नहीं किया था। आप थोड़ी सी लड़ाई लड़ेंगे तो डेफिनेटली आपको भी वो एलिजिबल करेंगे, उसके लिए लीगली आपको जाना पड़ेगा, लेकिन अभी उन्होंने ऐसा अज्यूम नहीं किया था। देन माय डियर फ्रेंड्स, अभी थोड़े टाइम के लिए मैं कमेंट्स आपके नहीं पढ़ रहा हूं प्लीज़, क्योंकि मैं थोड़ा सा इस एग्जामिनेशन के बारे में डिस्कस कर लेता हूं, फिर उसके बाद आपके मैं कमेंट्स पढ़ूंगा लास्ट के अंदर। पहले आप मेरी बात सुन लें, शायद आपके जितने भी डाउट्स हैं मेरे हिसाब से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, सो स्टूडेंट्स अपीयरिंग और गोइंग टू अपीयर, दोनों ही चीजें ध्यान से देखें। अपीयरिंग और going to appear in a final year of their masters degree can apply. हाथ में नेट का सर्टिफिकेट आज होना जरूरी नहीं है, मास्टर्स डिग्री आज होनी जरूरी नहीं है, पीएचडी आज होनी कंप्लीट जरूरी नहीं है। ठीक है, सो, सिर्फ नेट SET सफिशिएंट है। कैंडिडेट्स कई मैसेज मुझे मिले कि सर मैं तो महाराष्ट्र से हूँ, मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, मैं दिल्ली, हिमाचल, हरियाणा से हूँ, मेरा क्या, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? अप्लाई करने से आपको कोई नहीं रोकता, आप अप्लाई कर सकते हैं, पर आपको as a general candidate fight करना पड़ेगा। अगर आप अपने स्टेट में या इवन सेंट्रल लिस्ट में भी किसी रिजर्वेशन कैटेगरी में आ रहे हैं, बट अगर आप Rajasthan स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं तो you have to fight it as a general candidate. Okay, so even आप डिफरेंट स्टेट से हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, बट आप किसमें काउंट होंगे? जनरल कैंडिडेट की तरह। देन जो एग्जामिनेशन है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगी? तो एग्जामिनेशन ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीके से हो सकता है, इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। जैसे पिछली बार जो थर्ड पेपर है जो जनरल स्टडीज का है वह ऑफलाइन हुआ और जो सब्जेक्ट पेपर्स हैं वो ऑनलाइन हुए। So we can predict that इस बार सारे ही पेपर ऑनलाइन होंगे, लेकिन ऐसा RPSC ने मेंशन नहीं किया है। उन्होंने कहा है कि वो ऑफलाइन मोड से भी करा सकते हैं और ऑनलाइन मोड से भी इस एग्जाम को करा सकते हैं, ठीक है। उन्होंने ये कहा कि जो एग्जाम होगा that would be of 200 marks, और जो उसके बाद जो एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे उनको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। लेट्स से किसी सब्जेक्ट में 30 सीट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि 30 के 3 टाइम्स यानी 90 इंडिविजुअल्स को, 90 कैंडिडेट्स को कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। फिर इंटरव्यू के 24 मार्क्स में से आपके कितने मार्क्स आए वह उस सब्जेक्ट मार्क्स और जो जनरल स्टडीज वाले मार्क्स हैं उसमें टोटल कर कर फाइनली अगर आप मेरिट में आते हैं तो डेफिनेटली फिर आपको बेसिकली आपका सिलेक्शन माना जाएगा, आपको असिस्टेंट Professor के लिए ऑफर लेटर जनरेट किया जाएगा। तो हम बात कर रहे थे कि सबसे इंपॉर्टेंट 200 मार्क्स का पेपर है। वापस बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, इंटरव्यू सिर्फ 24 मार्क्स का है। 24 मार्क्स का मतलब hardly it is a 10 to 12 percentage, यानी अगर आप सब्जेक्ट को बहुत अच्छे ढंग से करते हैं तो उस कंडीशन में इंटरव्यू के मार्क्स कोई ज्यादा अफेक्ट नहीं करते। हाँ, पर अगर आप बॉर्डर लाइन पर रखते हैं तो फिर इंटरव्यू जीने मरने का प्रश्न हो जाता है। तो ऐसी स्थिति बने ही नहीं मेरे दोस्तों कि आपको इंटरव्यू के ऊपर ज़्यादा डिपेंड रहना पड़े। आप अपने सब्जेक्ट को, अपने जनरल स्टडीज़ को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें कि 24 मार्क्स को हटा भी दें उसमें से, तो आपके रिजल्ट्स पर किसी तरीके से अफेक्ट नहीं होगा। सो, दो सब्जेक्ट के पेपर होंगे, सब पेपर 1 सब्जेक्ट का है, पेपर 2 सब्जेक्ट का है और paper 3 general studies of Rajasthan का है।
सब सपोज आपका फिजिक्स है तो फर्स्ट और सेकंड पेपर फिजिक्स के होंगे, अगर आप जूलॉजी के हैं तो फर्स्ट और सेकंड पेपर जूलॉजी के होंगे। और थर्ड जो पेपर है वो सभी स्ट्रीम के लिए, चाहे आप physics, chemistry, maths, botany, zoology या किसी भी और सब्जेक्ट के हैं, तो third paper is common and the third paper is general studies of Rajasthan. Now here there is an edge और advantage to the students who are from the Rajasthan, क्योंकि बेसिकली जनरल स्टडीज में ज्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो Rajasthan से रिलेटेड पूछे जाते हैं। पर इसका कतई ये मतलब नहीं है कि बाकी स्टेट्स वाले इस एग्जाम को क्रैक नहीं करते, क्योंकि फाइनली इसके 50 मार्क्स हैं, 150 मार्क्स तो आपके सब्जेक्ट के ही हैं, 50 मार्क्स जनरल स्टडीज के हैं। और जनरल स्टडीज में भी कुछ जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हैं, उनको आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, मैथमेटिक्स के क्वेश्चन उनको आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, इवन आउटर स्टेट्स वाले भी कर सकते हैं। और Rajasthan स्टेट्स वाले उनको डेफिनेटली एडवांटेज है, वह पेपर पैटर्न को एक बार स्टडी करें, उसमें जनरल स्टडीज, जनरल साइंस के क्वेश्चन जिसके लिए ज्यादा दिमाग नहीं लगाता उन लगाना पड़ता है, उन पर फोकस करें। और कुछ अपने आसपास क्या चीज़ें हो रही Rajasthan के अंदर, किस तरीके की घटनाएं हो रही है, क्या चीज़ पर्यटन के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, क्या नई इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट ने अभी स्कीम निकाली है, उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ें तो डेफिनेटली आपके पास एक एडेड एडवांटेज रहेगा। और बाकी जो बेसिक क्योंकि अगर आप Rajasthan में बहुत लंबे समय से रह रहे हैं तो कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आपके लिए बहुत आसान होंगे। ठीक है, तो सब्जेक्ट वन आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट टू भी आपका सब्जेक्ट है। ध्यान रखें कि सब पेपर वन और पेपर टू दोनों ही 75 मार्क्स के, और हर पेपर के अंदर 150 क्वेश्चंस हैं, उनको सॉल्व करने के लिए आपको थ्री आवर्स मिलेंगे। पर 150 क्वेश्चंस को देखकर घबराने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चंस बहुत सिंपल और छोटे होते हैं, आराम से तीन घंटे में कंप्लीट किए जा सकते हैं। 75 मार्क्स तीन घंटे का पेपर, मतलब हर जो क्वेश्चन है वो 0.5 मार्क्स, आधे मार्क्स का है। ठीक है, इसी तरीके से सेकंड पेपर में भी 150 क्वेश्चंस आएंगे और थर्ड पेपर के अंदर आपके टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे जो 50 मार्क्स के। और ध्यान रखें कि तुक्के ज्यादा नहीं मार सकते क्योंकि तुक्का मारना रिस्की है। नेगेटिव मार्किंग होगी दोस्तों वन थर्ड से, यानी अगर एक मार्क्स आपका आ रहा है तो पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स आपका कट जाएगा। ध्यान रखें there would be a negative marking, one fourth negative marking नहीं है। CSIR एग्जामिनेशन में वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होती है, यहां पर नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड है, थोड़ी सी हायर नेगेटिव मार्किंग है। तो ब्लाइंड तुक्के ना मारे एग्जाम के अंदर, आपने पढ़ रखा है तो ही रिस्क लें। ठीक है ये बात। सो, दो सब्जेक्ट है।
और उसके बाद एक जनरल स्टडीज का पेपर है। सब्जेक्ट के पेपर पिछली बार कैसे एग्जाम में क्वेश्चंस आए थे वह RPSC की वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है। सिलेबस भी RPSC की वेबसाइट पर अवेलेबल है। जनरल स्टडीज भी आज बिना प्रिपरेशन के एक बार ट्राई करके आप देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस तो आप बिना प्रिपरेशन के कर सकते हैं। उसके पेपर भी उस RPSC की वेबसाइट पर अवेलेबल है और थोड़े टाइम के बाद हमारी खुद की वेबसाइट IFAS के ऊपर भी वो सारे के सारे क्वेश्चंस हैं, वो पेपर हैं, वो अवेलेबल होंगे। अब my dear friends, total हमारे पास 200 मार्क्स का ये और 40 24 मार्क्स का हमारा इंटरव्यू, टोटल हम ये कह सकते हैं 224 मार्क्स का पूरा गेम है, पूरा खेल 224 मार्क्स का है। ठीक है, 224 मार्क्स। दीक्षा अभी बात करते हैं अपन RBC क्वेश्चन का क्या लेवल होगा। आ, रोहिणी आप महाराष्ट्र से हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी हम बात कर रहे हैं कि टोटल 224 मार्क्स का गेम है। थोड़ा सा पिछली बार पिछली बार मैं एक बात तो बता दूं, काफी सालों के बाद Vacancy आई थी, मतलब बहुत लोग इकट्ठे हो गए थे। उसके बाद क्या कट ऑफ रही उसके ऊपर एक नजर डालें। अगर आप बॉटनी के कट ऑफ को देखें, अगर आप 224 मार्क्स में से फाइनली आपको 114 मार्क्स लेकर आने थे अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं। 224 से 114 मींस इट इज ऑलमोस्ट 50% मार्क्स। मेरे शेर आप सब लोगों को तो पता है कि आप सब्जेक्ट के दो 150 के पेपर्स हैं, उसमें से आप 114 मार्क्स ला सकते हैं। इंटरव्यू में जीरो लेकर आ गए, जनरल स्टडीज में जीरो लेकर आ गए मेरे शेर, आप तो ऐसा भी कर सकते हैं। लेकिन मैं वापस बता रहा हूं, आप सब लोग आराम से इस कट ऑफ को क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप देखें ओबीसी के अंदर 102 मार्क्स की कट ऑफ रही, एसटी के अंदर 77.66 की और एससी के अंदर हम बिल्कुल जनरल एससी की बात करें 93.28। वापस अगर आपने प्रिपरेशन सही ढंग से नहीं की तो आपको कट ऑफ ज्यादा लग सकती है फ्रेंड्स, बट अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से प्रिपरेशन करें तो ये कट ऑफ मैं कह रहा हूं बिल्कुल भी हाई नहीं है। ये बहुत सिंपल कट ऑफ है और क्वेश्चंस कोई बहुत ज्यादा हाई फाई नहीं आए थे। प्रॉब्लम ये थी कि हम एग्जाम में प्रिपरेशन होकर नहीं जाते, अचानक हिट एंड ट्रायल में पेपर देते हैं, तुक्का मारने की कोशिश करते हैं और फिर हमारा सिलेक्शन नहीं होता और हम ये मान लेते हैं पेपर काफी टफ था, जबकि वास्तविक स्थिति ऐसी नहीं है। पिछली बार भी जिन्होंने प्रिपरेशन किया है बिल्कुल मन लगाकर एग्जाम को ध्यान में रखते हुए उन्होंने बहुत अच्छे मार्क्स आए और उन्होंने टॉप रैंक्स भी निकाली। चलो इसी तरीके से अगर आप जूलॉजी में देखें, जूलॉजी के अंदर वापस मैं वही कह रहा हूं 224 मार्क्स में से कट ऑफ रही 124 मार्क्स।
और 124 मार्क्स लाना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि सेकंड पेपर आप जूलॉजी में देखेंगे तो कंप्लीट CSIR का सिलेबस कॉपी एंड पेस्ट है। 75 मार्क्स तो आपका CSIR का पेपर है। जो फर्स्ट पेपर है उसके अंदर भी 70% जो पोर्शन है वो थोड़ा सा आपका अलग है, पर 30% वापस CSIR का है और बाकी का पोर्शन आप आराम से प्रिपेयर कर सकते हैं। पर उसके लिए आपको सिलेबस को डाउनलोड करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा और एक प्लानिंग बनानी पड़ेगी। इतना करना पड़ेगा अगर आपको नौकरी चाहिए तो। मुझे यकीन है इतना जरूर करेंगे आप। एससी के अंदर कट ऑफ, एसटी की कट ऑफ और ये ओबीसी कट ऑफ भी मैंने यहाँ पर मेंशन की है, पिछले एग्जाम की कट ऑफ की हम बात कर रहे हैं। हाँ, रिट्स केमिस्ट्री उत्तराखंड वाले भी दे सकते हैं, जनरल स्टूडेंट्स काउंट होंगे आप। ये केमिस्ट्री की कट ऑफ देखें, 224 में से केमिस्ट्री की कट ऑफ 160 रही और बहुत हाई कट ऑफ का रहने का कारण केमिस्ट्री का बहुत इजी पेपर था। यकीन नहीं होता तो अभी आप वेबसाइट पर, RPSC की वेबसाइट पर जाकर केमिस्ट्री का पेपर डाउनलोड कर कर देखिएगा। सब्जेक्ट के दोनों ही पेपर बहुत इजी आए थे और अभी आप बिना प्रिपरेशन, अगर थोड़ा सा भी आपकी केमिस्ट्री में पकड़ है तो आप 150 मार्क्स में से डेफिनेटली 100 मार्क्स आसानी से ला सकते हैं और थोड़ी सी प्रिपरेशन करेंगे तो आप पता नहीं कहां से कहां पहुंच सकते हैं। कट ऑफ ये एससी की है, एसटी की कट ऑफ भी है, ओबीसी कट ऑफ भी है। देखो बाकी सभी कैटेगरी में ये कट ऑफ ज्यादा रही और उसका कारण सिंपल सा था कि paper was really very easy. इसी तरीके से फिजिक्स की कट ऑफ मैं यहां पर शो कर रहा हूं। फिजिक्स की कट ऑफ वापस 224 मार्क्स में इंटरव्यू के मिलाकर 139 मार्क्स जनरल स्टूडेंट्स के लिए रहे हैं। एससी के अंदर 75 मार्क्स, एसटी के अंदर 63 मार्क्स। तो देखें आप अगर Rajasthan में एससी कैटेगरी, एसटी कैटेगरी में है तो थोड़ा सा भी तो एक सिस्टमेटिक तरीके से प्लान करें तो क्यों नहीं इतने मार्क्स लाए जा सकते हैं। मुझे पूर्णतः यकीन है कि आप इतने मार्क्स क्या इससे बहुत अच्छे बेहतर मार्क्स हैं वो ला सकते थे। इवन ओबीसी में अभी आप देखें कट ऑफ 129 है आउट ऑफ 224। और मेरे शेर लोगों, आपने तो CSIR NET का एग्जाम को इतने बढ़िया ढंग से क्लियर किया होगा या उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये मार्क्स तो आपके लिए कुछ भी नहीं है। इस तरीके से मैथ्स में देखें मेरे स्टूडेंट्स, मैथ्स के अंदर जनरल कैटेगरी 224 में से 157। इसी तरीके से अब मैं एससी वाले लोगों से, एसटी वाले लोगों से कहूंगा, अगर आप एमएससी मैथ्स कर रहे हैं तो जरूर इस एग्जाम को भरिएगा, सिस्टमेटिक ढंग से प्रिपरेशन करिएगा। मुझे पूरा यकीन है आप एससी में 30 मार्क्स से ज़्यादा ला सकते हैं और एसटी के अंदर 62 या 63 मार्क्स से ज़्यादा ला सकते हैं।
मैं जैसा कह चुका हूं, अगर जो मैंने कई बातों पर यकीन नहीं है तो पूरा सिलेबस RPSC की वेबसाइट पर दे रखा है, वहां से आप डाउनलोड करिए। क्वेश्चन पेपर्स भी पुराने RPSC की वेबसाइट पर अवेलेबल है। जो मैंने कट ऑफ शो की है वह भी RPSC की वेबसाइट से ही मैंने ऑब्टेन की है। आप सारी इंफॉर्मेशन वहां से वापस कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। नाउ अब ये कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं College लेक्चरशिप के एग्जाम में। मैंने और मेरी team physics, chemistry, math, botany, zoology की टीम सब साथ बैठे पिछले सात दिन से, जब से नोटिफिकेशन आया है, हमने सारे मतलब 2010 का क्वेश्चन पेपर, 2014 का क्वेश्चन पेपर और बाकी जितने भी अलाइड बायोलॉजिकल साइंस, फिजिक्स या केमिस्ट्री के RPSC के एग्जाम्स होते हैं जो मास्टर्स लेवल पर, उनको एनालाइज या इंटरप्रेट करने की कोशिश की। इंटरप्रेट कर कर हम इस नतीजे पर पहुंचे कि माय डियर फ्रेंड्स, 20% क्वेश्चन ऐसे हैं जो ट्वेल्थ लेवल के हैं, मतलब ट्वेल्थ के स्टूडेंट को भी बिठा दें उन 20, हालांकि उससे ज्यादा ही करेगा, बट 20% क्वेश्चन हम ये कह सकते हैं कि वह ट्वेल्थ लेवल के, मतलब बहुत ही बेसिक सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूं। 50% क्वेश्चंस ग्रेजुएशन लेवल के हैं, जो आप BSc first year, BSc second year, BSc third year आप पढ़ते हैं उस लेवल के। यानी देखें तो आप 70% जो पोर्शन है वह अगर आपने ग्रेजुएशन में जो इंफॉर्मेशन दे रखी है वह ढंग से पढ़ें तो आप उसको क्वेश्चन पेपर को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। सिर्फ 30% इंफॉर्मेशन और ऐसी है जो कि मास्टर्स लेवल की पूछी जाती है, बट नो डाउट ये 30% इट मेक्स अ डिफरेंस, ये डिसाइड करता है कि टॉपर कौन होगा और कौन नहीं होगा। पर ध्यान रखें 20% से 25% क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो हर कोई कर सकता है। बाकी के 50% क्वेश्चंस को करने के लिए ग्रेजुएशन लेवल की इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए और रेस्ट जो 30% है उसके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आप पढ़ रहे हैं उस लेवल का इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, ठीक है। तो ये लेवल की बात है। CSIR NET के लेवल के सिर्फ 30% के आसपास क्वेश्चन, वो भी पार्ट बी के लेवल के क्वेश्चंस आ सकते हैं, बाकी 70% है वह आप कंपैरिजन करना ही चाहते हैं तो लेवल को कंपेयर करना है तो SET लेवल के क्वेश्चंस यहां पर पूछे जाते हैं। जो डिफरेंट स्टेट्स में SET एग्जामिनेशन होते हैं उस लेवल के क्वेश्चन जरूर इसके अंदर पूछे जाते हैं। पर जो NET के अंदर अप्लाइड पार्ट सी के क्वेश्चंस होते हैं उस तरीके के क्वेश्चंस मैथ्स के अंदर, फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, बॉटनी के अंदर और जूलॉजी के अंदर नहीं पूछे जाते।
क्वेश्चन सारे के सारे सिलेबस में से आते हैं, सिलेबस में जो यूनिट मेंशन्ड है उसमें इक्वल वेटेज से आते हैं। सबसे अच्छी बात यह है, हमने जब पेपर को एनालाइज किया तो ये पता चला, क्योंकि लेट्स से जूलॉजी के स्टूडेंट्स कहते हैं सारे क्वेश्चंस इनवर्टिब्रेट्स वर्टिब्रेट्स से आ गए, ऐसा नहीं होता, जितना वेटेज सिलेबस में दे रखा है उसी से आए हैं। मैथ्स के स्टूडेंट कह सकते हैं ज्यादातर क्वेश्चन स्टेट से आते हैं, नहीं ऐसी बात नहीं है, जितना सिलेबस में मेंशन्ड है उतना ही आता है। फिजिक्स के स्टूडेंट कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ज्यादा भरा हुआ नहीं, ऐसी बात नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा बाकी जो पोर्शन जितना वहां पर मेंशन्ड है सब बैलेंस स्टेट के अंदर क्वेश्चन है वो दिए गए हैं, यानी हर यूनिट से इक्वल वेटेज क्वेश्चन दिए गए हैं। और ऑब्वियसली जब 150 क्वेश्चन हैं, आधे नंबर का क्वेश्चन है, खूब सारे क्वेश्चन हैं, तो एक कोई टॉपिक से खूब सारे क्वेश्चंस बनाए नहीं जा सकते। हर टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है, ऐसा मैंने और मेरी टीम ने पाया फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, मैथ्स के अंदर, बॉटनी के अंदर और जूलॉजी के अंदर। सो, अगर एक सेक्शन आपको नहीं भी आता तो डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसी सेक्शन से सारे क्वेश्चंस बनेंगे ऐसा जरूरी नहीं है। पर अभी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है, तो किसी भी सेक्शन अगर वीक भी है तो उसको हम क्यों छोड़ें, उसको भी हम स्ट्रॉन्ग तरीके से प्रिपेयर करें। अब आपको प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए इस एग्जामिनेशन के लिए, this is one of the question. कई जिन्होंने फोन, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने कहा सर कैसे प्रिपरेशन करें, क्या स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए हमारी। तो मेरा सिंपल सा, चाहे आप physics, chemistry, maths, botany, zoology किसी भी स्ट्रीम में आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, सबसे पहली स्ट्रेटजी ये होनी चाहिए कि आपको ट्वेल्थ सीबीएसई की बुक या नीट लेवल के कोई भी नोट्स, किसी भी इंस्टीट्यूट के नोट्स, क्योंकि सभी इंस्टीट्यूट के नोट्स एक जैसे हैं, नीट लेवल के या इवन आईआईटी जी लेवल के या ट्वेल्थ लेवल के नोट्स, सबसे पहले आपको वहां से स्टार्ट करना चाहिए। अगर उस लेवल को आपने कंप्लीट कर लिया तो 50% प्रॉब्लम आपने सॉल्व कर दी। सेकंड लेवल पर आपको अगर वो सारा आपका एम पूरा हो गया कि आपने नीट ट्वेल्थ लेवल कंप्लीट कर दिया, तो फिर आपको ग्रेजुएशन लेवल की बुक्स पर जाना चाहिए। और ग्रेजुएशन लेवल की कौन सी बुक्स, तो वही बुक्स जो आपको यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर्स ने प्रिस्क्राइब की है या College में आपके टीचर्स ने कही है। मैं किसी बुक्स का नाम यहां नहीं बोल रहा हूं क्योंकि ऐसा लगेगा कि मैं किसी बुक को प्रमोट कर रहा हूं, लेकिन आपको अच्छी तरीके से पता है कि आपको अंडर ग्रेजुएट या ग्रेजुएट लेवल या पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर कौन सी बुक्स टीचर्स ने प्रेफर की है, आपके प्रोफेसर्स ने, उन बुक्स को ही वापस एक बार निकालो, उन्हीं बुक्स से पढ़ने की कोशिश करो। उसके बाद अगर ये कंप्लीट हो जाए, हालांकि यहां पर आपका काम बन जाना चाहिए, आप सिलेक्शन करवा दोगे अपना, लेकिन अगर आपको टॉपर बनना है तो टॉपर बनने के लिए फिर कुछ जो मास्टर्स लेवल में आपने पढ़ा है botany, zoology, physics, chemistry, maths, उसको भी कवर करें तो वो एडिटेड जो 20% टू 30% एडवांटेज है आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और क्वेश्चंस की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें।
जो भी स्टैंडर्ड बुक्स आप रेफर कर रहे हैं, कई सारी उनमें से बुक्स हैं जिनके पीछे क्वेश्चंस दे रखे होते हैं या SET एग्जामिनेशंस के पुरान पुराने पेपर्स हैं, डिफरेंट स्टेट में होते हैं, चाहे वो महाराष्ट्र में हो रहे हो, वेस्ट बंगाल में हो रहे हो, उनके क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इवन Rajasthan के अंदर जो फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चर्स के पेपर्स होते हैं, उन पुराने पेपर से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमारी खुद की SET की बुक है, उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। कई तरीके हैं जहां से आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। पर बात काम की यह है कि पढ़ने के बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करनी है। जितनी ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे उतना फायदा आप लोगों को रहेगा। आपको बात समझ में आए तो प्लीज एक बार लाइक करें ताकि ये वीडियो आपके पास अवेलेबल रहे। ठीक है, यहां तक बात की, अब प्रिपरेशन कैसे करनी। और my dear friends, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपने बलबूते पर प्रिपरेशन नहीं कर सकते, आपको खुद के ऊपर डाउट है, तो हमें आपके ऊपर बिल्कुल भी डाउट नहीं है। हम आपको इस एग्जाम को आसानी से क्लियर करा सकते हैं। बस हमारे साथ एसोसिएट होना पड़ेगा। हमें ईमानदार, जितनी ईमानदारी से हम पढ़ा रहे हैं उतनी ही ईमानदारी से आपको भी पढ़ना पड़ेगा। RPSC के लिए नीलम, मैं यही बता रहा था, RPSC के लिए जो बैच स्टार्ट हो रहा है अपना, वो दिवाली के बाद हो रहा है। It is starting on twenty third November. Note down कर लें डेट, ट्वेंटी थर्ड नवंबर को RPSC का बैच स्टार्ट हो रहा है। RPSC का बैच फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए, मैथ्स के लिए, उसके अलावा हम बॉटनी और जूलॉजी के लिए भी बैचेस को लॉन्च कर रहे हैं। हम ये मानकर चल रहे हैं कि एग्जाम जल्दी से जल्दी मार्च और लेट से लेट, हालांकि सरकार का कोई भरोसा नहीं होता, लेकिन फिर भी हम ये मानकर चल रहे हैं कि मार्च टू जून का विंडो पीरियड है, इसमें कहीं पर एग्जाम होना चाहिए। इसलिए हमने इस कोर्स को कुछ इस तरीके से डेवलप किया है कि 90 टू 100 डेज के अंदर आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए, जिसमें हर संडे का आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा, 6 डेज अ वीक आपकी क्लासेस होगी। सब्सक्रिप्शन फीस 21,000 है, किसी भी स्ट्रीम के लिए आप अप्लाई करें। ये जीएसटी इंक्लूडेड है, अलग से जीएसटी के पैसे नहीं है।
टोटल फोर मंथ का ये सब्सक्रिप्शन है। इसको परचेज करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट ifasonline.com पर जाना है, rpsc जो आइकन है उसके ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप rpsc पर क्लिक करेंगे आपके पास RPSC botany, zoology, chemistry, maths, physics ये ऑप्शंस खुलेंगे। जैसे ही आप सपोज rpsc बॉटनी के ऊपर क्लिक करते हैं तो rpsc बॉटनी का कोर्स इस तरीके से आपके पास निकल कर आएगा। आप यहाँ पर फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन टिक करें, लॉग यहाँ पर पेमेंट के लिए करें, पेमेंट प्रोसेसिंग करते ही आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। कोर्स में आपको क्या मिलेगा? कोर्स के अंदर आपको ऑनलाइन लाइव क्लास, उसके बाद रिकॉर्डेड क्लास चार महीने के लिए आप उस रिकॉर्डेड क्लास को जितनी बार चाहें उतनी बार आप देख सकते हैं। ऐसा कोई राइडर नहीं है कि एक बार के बाद आप नहीं देख पाएंगे। आपने सुबह मॉर्निंग में लाइव क्लास मिस कर दी है तो दोपहर तक रिकॉर्डेड क्लास भी वहां पर लोड हो जाएगी। उस रिकॉर्डेड क्लास को आप बारह बजे देखें, दो बजे, चार बजे, रात को छह बजे, आठ, दस, बारह, रात के दो बजे, ये आपकी इच्छा है, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लास के अलावा जो टीचर लिख रहा होता है या पीपीटी पे अगर उसने कुछ पढ़ाया है तो वह भी पीडीएफ के फॉर्मेट में IFAS ऐप के ऊपर अवेलेबल रहेगा। और जैसे मैं बता चुका हूं, हर संडे को 150 क्वेश्चन का टेस्ट होगा, ठीक है। जो भी उस वीक में पढ़ाया जाएगा संडे को there would be a test and a test will include a 150 questions. Each question would be of 0.5 marks, negative marking one third पर होगी, यानी जो बिल्कुल rpsc का पैटर्न है, अगर उसमें कुछ चेंज होता है तो हम उस पैटर्न के हिसाब से क्वेश्चन पेपर को भी चेंज करेंगे, पर अभी जो पैटर्न है उसके हिसाब से हर संडे को हम एग्जाम कराने वाले हैं, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री, मैथ्स, बॉटनी, जूलॉजी, किसी भी स्ट्रीम में हो। So classes Monday to Sunday होगा। पेपर वन और पेपर टू का कंप्लीट सिलेबस हम कवर कराएंगे। लाइव क्लासेस भी होगी, लाइव हम प्रीमियर करते हैं, उसके बाद प्रीमियर करने के बाद उनकी रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आपको वो चीज़ें मिलती है। ये सारी चीज़ें आपको IFAS ऐप पर मिलेगी। और IFAS ऐप किस तरीके की है वो अभी आप गूगल प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये ऐप लैपटॉप पर भी चलती है, तो विंडोज के लिए भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से। सो IFAS ऐप एंड्रॉयड के लिए, आईओएस के लिए, विंडोज के लिए, तीनों के लिए एप्लीकेबल है। अब आपको डिसाइड करना है कि इनमें से किस जगह पर आपको इस ऐप को रन करना है। इसके अंदर मैंने कहा कि लेक्चर्स प्रीमियर होंगे, जहां पर टीचर आपको पढ़ाएगा, उस दौरान आप टीचर से इंटरेक्ट नहीं करते, सिंपली क्लास चलती है। बाद में रिकॉर्डेड क्लासेस आप देख सकते हैं और फिर जरूरत के हिसाब से लाइव इंटरेक्शन होगा, जैसे जूम मीटिंग होती है ना, उस तरीके से लाइव इंटरेक्शन होगा, जहां पर टीचर और स्टूडेंट्स एक दूसरे को फेस टू फेस देखेंगे और सुबह जो क्लास हुई है उसमें आपको कहां पर डाउट हुआ या कोई नया क्वेश्चन है आपके दिमाग में आया, तो जो लाइव इंटरेक्शन का टाइम होगा उस दौरान आप डेली टीचर के साथ इंटरेक्ट करेंगे।
लाइव इंटरेक्शन का शेड्यूल भी आपको दे दिया जाएगा उस, ताकि आप टीचर के साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सके। तो it is almost like that कि आपने ऑफलाइन में क्लास ली, क्लास खत्म होने के बाद आप टीचर से मिलने आए कि मुझे क्लास में ये चीजें समझ में नहीं आई। यही काम हम यहाँ पर कर रहे हैं, पर एक एक्स्ट्रा बेनिफिट भी दे रहे हैं कि वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी आपके पास अवेलेबल है, आप जब चाहें आगे चलकर उसको प्ले पॉज मोड से देख सकते हैं। देन यही नहीं माय डियर फ्रेंड्स, आप रिकॉर्डेड क्लास को देख सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लास को आप डाउनलोड करके रख सकते हैं अपने IFAS ऐप में। हाँ, उसको डाउनलोड कर कर आप गैलरी में या लैपटॉप के अंदर नहीं कर सकते, पर ऐप के अंदर अवेलेबल होगी। और उस डाउनलोड का ये फायदा कि अगली बार, दूसरी या तीसरी बार जब कभी भी आप देख रहे होंगे तो आपको डाटा खर्च नहीं करने पड़ेंगे। सो फोर मंथ तक आपने एक बार भी डाउनलोड किया तो उसको बार बार देख सकते हैं। आपको वीडियो फाइल डाउनलोड नहीं करनी है तो आप सिर्फ ऑडियो फाइल है उसको डाउनलोड करके रख सकते हैं, ताकि आप गाने जैसे सुनते हैं इस तरीके से हमारे कोट्स को सुन सकते हैं। और हमारे पुराने स्टूडेंट्स को याद आ रहा होगा वो जमाना जहां पर वो मेरी आवाज़ रिकॉर्ड कर कर क्लासेस सुना करते थे, तो वही फील वापस लेना चाहते हैं तो वीडियो की बजाय ऑडियो को डाउनलोड कर कर आवाज़ सुन सकते हैं, उस चीज़ से वो रिवाइज कर सकते हैं। और उसके अलावा मैंने जैसे बताया, टीचर अगर आपको पावर पॉइंट से पढ़ा रहा है तो वो पावर पॉइंट वाली पीडीएफ यहां पर ऐप के ऊपर अवेलेबल होगी। ऑफलाइन क्लासेस का अभी हम बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं, क्योंकि Rajasthan गवर्नमेंट ने अभी किसी भी तरीके के क्लियर इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए हैं कि कब से कोचिंग क्लासेस स्टार्ट होगी। अब ऑफलाइन क्लासेस जनवरी तक IFAS स्टार्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि कई सारे टेक्निकल पहलू है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखनी है, जोधपुर के अंदर वैसे भी कोरोना काफ़ी ज़्यादा है, तो अभी ऐसी स्थिति नहीं है कि हम जोधपुर के अंदर ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट कर सकें। लेकिन दोस्तों मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हमारी ऑनलाइन क्लासेस आप अगर ज्वाइन करते हैं तो वह इक्विवेलेंट है टू एन ऑफलाइन क्लासेस, आपको बिल्कुल महसूस नहीं होगा और थोड़े टाइम के बाद आपको हमारी ऑनलाइन क्लासेस से प्यार हो जाएगा, आपको लगेगा अरे वाह क्या चीज़ पाई हमने। ये मेरा यकीन है, ठीक है। राजेंद्र आखिर एसीएफ की नहीं है बेटा जूलॉजी की क्लासेस, हम तो सिर्फ ये इस कोर्स को स्टार्ट कर रहे हैं RPSC के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप IFAS ऐप के ऊपर इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर यहां तक बात समझ में आई? Rajasthan स्टडीज के लिए अनुकृति, अभी हमने सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, एक बार सब्जेक्ट अच्छी ढंग से प्रिपेयर हो गया और जितने भी स्ट्रीम से स्टूडेंट्स हमारे पास जुड़े उनकी अगर डिमांड रही तो जनरल स्टडीज का भी एक अलग से बैच स्टार्ट करेंगे। और डेफिनेटली अगर वो हम स्टार्ट करेंगे तो that would be number one not in Rajasthan, it would be number one in India. But अभी मुझे ऐसा लगता है कि पहले सब्जेक्ट जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसे पूरा करना चाहिए और उसके बाद एक बार डेट आ जाए फाइनली एग्जाम की तो उस दौरान हम जनरल स्टडीज का जो कोर्स है उसको भी लॉन्च कर सकते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट उसके अंदर कनेक्ट हो पाए। हम उसके बारे में भी सोचेंगे।
ठीक है, और आपको पता है IFAS it is number 1 in generating results. So selection it is a habit of an IFAS. पिछली बार भी RPSC का किसी से भी पूछें, टॉपर्स IFAS से ही थे। और मेरी बातों पर आपको यकीन नहीं है तो आपके टीचर्स से, क्योंकि आप Rajasthan से, तो आप अपने टीचर से एक बार IFAS के बारे में जरूर पूछिएगा, वह IFAS के बारे में आपको पैड दे देंगे कि यहां से आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। आप अपने सीनियर से, बड़ों से पूछिए जिन्होंने CSIR JRF कर रखी है या वह किसी भी College के अंदर गवर्नमेंट लेक्चरर लगे हुए हैं, उनसे एक बार ज़रूर एडवाइस लीजिएगा, क्योंकि जो इस रास्ते से निकल चुके हैं उनको पता है कि इस रास्ते को, इस मंजिल को किस तरीके से पार पाना है। बायोलॉजी में कहते हैं ना, ontogeny repeats phylogeny, so they know better, they can guide you better कि आपको अगर सेल्फ प्रिपरेशन करनी है तो किस तरीके से करना चाहिए, और अगर आपने सोचा है कि आपको किसी कोचिंग के साथ जाना है तो कहां पर जाना चाहिए, they will guide you in a better way. Thank you Rohini. बिल्कुल बायोटेक माइक्रोबायोलॉजी के बारे में बता चुका हूं कि आप एग्जाम दे सकते हैं, पर पिछली बार उन्होंने इंटरव्यू के लिए एलिजिबल नहीं माना था, उसके लिए आपको थोड़ी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। देखें हमारी ये फिजिक्स की टीम है, फिजिक्स के अंदर बहुत क्वालिफाइड फैकल्टीज हैं जो आपको फिजिक्स का कोर्स कराने वाली है और आपको इस मंजिल तक पहुंचाने वाली है। कंप्लीट फिजिक्स की टीम हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है, आप अच्छी तरीके से देख लीजिए इन टीचर्स को जो आपको बड़ी मेहनत कर कर ईमानदारी से इस कोर्स के लिए प्रिपेयर करेंगे। इसी तरीके से हमारे पास यहाँ पर देख सकते हैं ये कंप्लीट केमिस्ट्री की टीम है जो आपके इस जर्नी में हमेशा साथ में रहेगी। This is the team of a mathematics, you will enjoy learning with this mathematics team. ये हमारी बॉटनी की टीम है जिसमें मुझे भी शामिल किया गया है, मैं भी आपको बॉटनी के कुछ यूनिट्स हैं वो पढ़ाऊंगा। ये जूलॉजी की टीम है, जूलॉजी में भी थोड़ा बहुत मैं पढ़ाऊंगा, और जूलॉजी की टीम के अंदर हमारे शाइनिंग स्टार राम प्रकाश जी हैं, वो बेसिकली कॉर्डेट नॉन कॉर्डेट्स वाले सेक्शन को लेंगे, और बाकी पूरी टीम है, बहुत अच्छी टीम जूलॉजी के लिए भी हमने डेवलप की है। ठीक है, so this is the team जो इस कोर्स को चलाने वाली। ठीक है, तो ये तो बात हुई my dear friends RPSC के बारे में। अब आपने क्वेश्चन पूछा है कृष्ण ने कि मैंने एमएससी रनिंग NET नहीं है तो एग्जाम दे सकते हो। बिल्कुल, बायोलॉजी क्लासेस बाय कृष्ण मैंने यही बताया है कि अगर आप एमएससी फाइनल में हैं तो इस एग्जाम का फॉर्म जरूर भरें और इस एग्जाम की प्रिपरेशन जरूर करें। ठीक है।
डियर फ्रेंड्स, आपने आईपीएल 20 के अंदर जितना उत्साह दिखाया, I am thank you from the core of my heart. आपने इतने ज़्यादा संख्या में टेस्ट देना शुरू किया कि हमारा सर्वर जाम कर दिया, तो thank you, हाथ जोड़कर आपको बहुत बहुत thank you. But आपसे रिक्वेस्ट है कि एक साथ पेपर स्टार्ट होते ही सारे टेस्ट देने ना आए, बट अगेन thank you क्योंकि आपने इतना एंथुसियास्टिक ढंग से इस एग्जाम के अंदर पार्टिसिपेट किया। तो आपका ये प्यार स्नेह देखते हुए वापस फ्री आईपीएल के जो सीरीज है वह स्टार्ट हो रही है। टेंथ नवंबर को आप नोट कर लें, टेंथ नवंबर को आईपीएल जो CSIR NET के लिए है फ्री स्टार्ट हो रहा है फॉर अ फिजिक्स। टेंथ नवंबर को ही आप देख सकते हैं मैथमेटिकल साइंस के लिए आईपीएल का टेस्ट है। उसके बाद इलेवेंथ नवंबर को केमिस्ट्री का फ्री के अंदर वापस एक मॉक टेस्ट है। दीक्षा, बिल्कुल पहला पड़ाव आपको इंटरव्यू तक पहुंचाना है और इंटरव्यू आपने इंटरव्यू के लिए आप एलिजिबल हो गए, इंटरव्यू की तैयारी भी कराएंगे, आपको College तक छोड़ कर आएंगे। दीक्षा, आप चिंता ना करें। बिल्कुल ट्विंकल, आपने नेट एलएस कर रखा है, आप एलिजिबल हैं। अगर आप किसी और स्टेट से SET कर रखे हैं तो फिर आप Rajasthan में एलिजिबल नहीं है। अदर स्टेट्स वालों के लिए नेट कंपलसरी है, Rajasthan के स्टूडेंट्स के लिए SET या नेट दोनों में से कुछ भी चलेगा। बायोलॉजी स्टूडेंट्स, इस बार, पिछली बार आपका प्यार देखकर खुशी बर्दाश्त नहीं हुई हमसे, क्योंकि आपने हमारे सर्वर को दो दिन के लिए पूरा हैक कर लिया था, बार बार हिट कर कर। इसलिए इस बार हमने एक दिन की बजाय पेपर को दो दिन में डिस्ट्रीब्यूट किया है। आप एक साथ न आए। अब आप ट्वेल्थ को भी मॉक टेस्ट दे सकते हैं और थर्टींथ को भी मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। आराम से पेशेंस से पेपर दें, ठीक है। पेपर अवेलेबल रहेगा कब, ट्वेल्थ को और थर्टींथ को भी, ठीक है। तो आराम से आप पेपर को दें, कोई जल्दबाजी नहीं है, ताकि हमारा सर्वर चलता रहे और बाकी जो क्लासेस हैं वह किसी तरीके से अफेक्ट ना हो। My dear friends, free classes हमारी यूट्यूब के ऊपर चल रही है। फिजिक्स में लेक्चर सीरीज नाइन्थ नवंबर से स्टार्ट हो रही है। ये RPSC के लिए भी काम की है, नेट के लिए चल रही है। बेटा ये देखो, फ्री मॉक टेस्ट के लिए मैं कह रहा हूं ना, ट्वेल्थ और थर्टीन नवंबर को एक और जसीम अकरम अपना मॉक टेस्ट स्टार्ट हो रहा है लाइफ साइंसेस के अंदर, ठीक है। फिजिक्स की फ्री क्लासेस नाइन्थ से स्टार्ट हो रही है नेट के लिए, बट वो RPSC के लिए उतनी ही इक्विवेलेंट है।
देखो नीरज जी आए हैं हमारे पिछली बार के RPSC के topper. Welcome Neeraj ji, biology for all, these are this is Neeraj Kumar Shrimali, अपने आईएफएसएन है, बहुत अच्छी रैंक निकाली थी, वो अभी यहाँ पर हैं, उन्होंने उनका कमेंट आया, तो वेलकम, स्वागत है आपका। आ, और नीरज जी के बारे में बात बताऊं, ये इवन गुजरात के अंदर भी इन्होंने टॉप किया था, Rajasthan में तो टॉप किया ही था इन्होंने, गुजरात में, Rajasthan के होते हुए गुजरात के अंदर भी इन्होंने टॉप किया था। नहीं श्री, मैं कोई दूसरे स्टेट्स के लिए ऐसी कोई बात नहीं है कि सीट लिमिटेड है, ओपन कंपटीशन है, आप जनरल सीट्स के लिए काउंट एलिजिबल है, जनरल सीट के लिए आप एक बार फाइट मरे। फिजिक्स के अलावा फ्री की बात कर रहा हूं, फिजिक्स के अंदर ही हमारा IIT JAM का फिजिक्स का कोर्स है, वह भी नाइन्थ से स्टार्ट हो रहा है, फ्री यूट्यूब चैनल पर है। IIT JAM के लिए इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का फ्री कोर्स चल रहा है। पर ये सभी चीजें सभी एग्जाम के लिए, जब हमारा टीचर पढ़ाता है तो ये सोच के नहीं पढ़ाता मैं इस एग्जाम तक सीमित रहना है, उस एग्जाम को इंपॉर्टेंस जरूर देता है, पर कंसेप्ट्स सभी एग्जाम के लिए अप्लाई होते हैं। फ्री के अंदर IIT JAM का इनऑर्गेनिक कोर्स, CSIR मैथमेटिक्स का कोर्स फ्री चल रहा है, रियल एनालिसिस है, मनोज सर हैं वो करा रहे हैं, आप देखिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। IFAS मैथ चैनल के ऊपर जाकर this is free classes, you will enjoy the learning. BSc की क्लासेस के ऊपर आप देखिएगा, नाइन्थ से वापस सेल बायोलॉजी की सीरीज स्टार्ट हो रही है, आप इस सेल बायोलॉजी की सीरीज को भी डेफिनेटली एंजॉय करने वाले हैं। IIT JAM बायोटेक्नोलॉजी में प्लांट फिजियोलॉजी का टॉपिक शूट टू अपेक्स, आपके फेवरेट दिगंबर जगताप सर हैं वो क्लासेस ले रहे हैं, वो क्लासेस आप अभी एंजॉय कर रहे हैं और नाइन्थ से इन क्लासेस को आप कंटिन्यू एंजॉय करते जाएंगे। फ्री क्लासेस हैं यूट्यूब पर, आप इनको देखें, डेफिनेटली आपको बहुत मजा आएगा। नीट के फ्री क्लासेस हैं, प्रतीक्षा मैम है वो आपकी कंटिन्यूअसली ले रही है, नाइन्थ नवंबर से वापस नई सीरीज स्टार्ट हो रही है, photosynthesis in higher plants, again ये क्लासेस बिल्कुल फ्री है, ठीक है। कितने घंटे की होगी सुमन? अगर आप ये पूछ रहे हैं RPSC की क्लास, तो RPSC क्लास डेली चार घंटे की होगी बेटा, है ना। पर आप रिकॉर्डेड सेशन क्लास होने के कुछ घंटों के बाद आपको मिल जाएगा, आप उसको ब्रेक्स में देख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि डेली दोनों पेपर का दोनों पेपर का एक एक क्लास जरूर हो। इसी तरीके से केमिस्ट्री की क्लास नीट के लिए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं वो पढ़ा रहे हैं, पांच तारीख से सीरीज स्टार्ट हुई है, अब तक कंटिन्यूअसली चलती जा रही है। कुछ पेड कोर्सेज है उनके बारे में बता सकते होंगे, फ्री कोर्सेज हम इतने चला रहे हैं तो उनके लिए भी कहीं ना कहीं से तो माय डियर फ्रेंड्स पैसा आना चाहिए और डेफिनेटली आप जरूर रेफर करेंगे, जिससे हम इन फ्री क्लासेस को कंटिन्यू, आप देख सकते हैं आठ दस फ्री क्लासेस कंटिन्यूअसली चल रही है। इनको सपोर्ट करने के लिए अगर जो पेमेंट दे सकते हैं उनके लिए मैं बता देता हूं, फास्ट ट्रैक कोर्स है वो स्टार्ट हुआ है नीट टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए फिफ्थ नवंबर को। IIT JAM, maths, physics, biology सभी के कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं नाइन्थ नवंबर से।
CSIR NET और GATE के नए क्लासेस अब स्टूडेंट्स अपने फ्रेंड्स को जरूर बताइए, या जो अभी भी इस RPSC एग्जाम में प्रिपेयर करना चाहते हैं, नेट क्लियर नहीं है तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेवेंथ नवंबर से हमारे नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं लगभग सभी स्ट्रीम के अंदर, चाहे वो लाइफ साइंसेस की बात करें, चाहे केमिकल साइंसेस की बात करें, चाहे मैथमेटिकल साइंसेस की बात करें, सभी के अंदर नए कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं मैथमेटिक्स, फिजिकल साइंसेस में। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कुछ नए पेड कोर्सेज की हमने बात की। अगर आप फ्री में वीडियो देखना चाहते हैं तो पहले तो इसको जरूर लाइक करें, लाइफ साइंस चैनल को सब्सक्राइब करें, या केमिस्ट्री चैनल को, फिजिक्स को, मैथ्स को, बीएससी को, नीट को, IIT JAM के, सबके लिए हमारे अलग-अलग चैनल्स हैं, उनको सब्सक्राइब करें। फ्री के कोर्सेज वहां पर अवेलेबल है, पेड कोर्सेज के बारे में मैंने ये बात बताई है। ठीक है, तो वापस my dear friends मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर आप किसी स्ट्रेटजी के साथ इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, RPSC एग्जाम को, तो ये एग्जाम यकीन मानिए मेरा ये टफ नहीं है। हाँ, पर आप धूल में लट मारेंगे तो आंखों के अंदर मिट्टी आकर गिरेगी, धूल में लट नहीं मारना है आपको। ईमानदारी से एक चैनलाइज तरीके से, चाहे सेल्फ प्रिपरेशन करें, चाहे अपने टीचर की मदद लें, चाहे हमारी टीचर की मदद लें, पर ये नौकरी का सवाल है, गवर्नमेंट जॉब की बात है। आप ईमानदारी से इस एग्जाम को प्रिपरेशन करें, फिर आप वापस मुझसे कहिए देखिए सर मैंने ईमानदारी से किया और मेरा पास नहीं हुआ, ऐसा हो ही नहीं सकता। हम वापस मिलेंगे और डेफिनेटली किसी न किसी गवर्नमेंट College के अंदर मिलेंगे। आप सब इस चीज को, सक्सेस को आसानी से ऑब्टेन कर सकते हैं, but you must have a right path, है ना, और एक्टिवेशन एनर्जी को कम करने का जरिया होना चाहिए ताकि सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जा सके। ठीक है फ्रेंड्स, तो मुझे पूरा यकीन है कि आप इस एग्जाम की सही ढंग से प्रिपरेशन करेंगे और इसके अंदर डेफिनेट सक्सेस है उसको ऑब्टेन करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बात थी। अब आपके में कुछ क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस को ले लेता हूं। हाँ, डोज ऑफ बायोलॉजी ICMR के लिए हम जल्दी से ही स्ट्रेटजी प्लान कर रहे हैं कि आपको किस एग्जाम, इस एग्जाम को किस तरीके से प्रिपेयर, एग्जामिनेशन हॉल में इसको किस तरीके से टारगेट करना चाहिए, उसके लिए बिल्कुल प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you for suggestion. बिल्कुल आसिफ, इनहिबिटर हटाने हैं और एलोस्टेरिक एक्टिवेटर्स को जोड़ना है, ट्रांजिशन स्टेट को स्टेबलाइज करना है ताकि जल्दी से हम RPSC Lectureship Exam को क्लियर करें। और सिर्फ यही क्यों, गुजरात के सीट्स भी आ चुके हैं, जीपीएससी के भी बॉटनी और जूलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स की सीट्स आ चुकी है, उनको भी टारगेट करें।
यूपी के अंदर आपके, अ, फर्स्ट ग्रेड की सारी सीट्स आ चुकी हैं, इस कोर्स से उसको टारगेट कर सकते हैं आप। बिहार के अंदर सीट्स आई हुई है लेकिन वहां पर सिर्फ इंटरव्यू, वहां पर एग्जामिनेशन की मुझे कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली है। तो खूब सारे means sky is the limit, preparation करने वाला चाहिए आपको, जॉब से कोई नहीं रोक सकता। हाँ, आप देखेंगे कि मैं बेरोजगार हूं, मुझे कहीं नौकरी मिल नहीं रही है, तो मिलेगी भी नहीं, आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। जुबेर, अभी ऑफलाइन क्लासेस बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही है, ऑफलाइन क्लासेस के बारे में अभी कोई डिसीजन नहीं है और ये मैं नहीं ले, ले पाऊंगा, ये गवर्नमेंट का डिसीजन है। जब हमारे स्टेट के, महाराष्ट्र स्टेट के चीफ मिनिस्टर और Rajasthan स्टेट के चीफ मिनिस्टर कहेंगे तब से हम ऑफलाइन क्लासेस कहेंगे। उधर से हमारी ममता दी है, वो भी कहेगी वेस्ट बंगाल में, हैदराबाद में भी जब बात होगी तो हम अपनी क्लासेस को स्टार्ट करेंगे। हाँ my dear friends, और कोई डाउट और कोई क्वेश्चन जो आप पूछना चाहते हैं? हाँ विजय, पिछली बार का एक्सपीरियंस ये है कि आपने पहले लेट से इन्होंने एक क्वेश्चन पूछा है कि मैंने एमएससी बायोकेमिस्ट्री में की, फिर मैंने नेट क्लियर कर ली, फिर सपोज मैंने किसी ओपन यूनिवर्सिटी से या किसी यूनिवर्सिटी से एमएससी जूलॉजी कर दी, तो क्या मुझे नेट वापस क्लियर करनी चाहिए? पिछली बार उन्होंने क्या किया कि जो आपका मास्टर्स डिग्री का टेन्योर है वो या उसके बाद आपकी नेट डिग्री होनी चाहिए। तो अगर आपका नेट उससे मास्टर डिग्री से पहले है तो पिछली बार उन्होंने इसको नहीं एक्सेप्ट किया था। हाँ, पर आप प्रीवियस में एडमिशन ले रहे थे या फाइनल के अंदर, ऑब्वियसली जब आप एमएससी फाइनल में थे और उसके बाद का नेट सर्टिफिकेट है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। शुभम, बायोटेक्नोलॉजी वाले RPSC का एग्जाम देने के कोई नहीं रोक सकता, इंटरव्यू में वो अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे ये डिबेटेबल क्वेश्चन है और काफी लोग प्रयास कर रहे हैं बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स कि उनको इंटरव्यू के लिए एलिजिबल माना जाए। बिल्कुल महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट्स भी अवेलेबल हैं। संपत, बिल्कुल वेस्ट बंगाल SET के लिए भी कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं, हम उसको डिजाइन कर रहे हैं, बस आप लोगों का प्यार और स्नेह बना रहे, डेफिनेटली हम सभी कोर्सेस जो हमारे सब्जेक्ट साइंस सब्जेक्ट्स हैं उनको जरूर स्टार्ट करेंगे। RPSC की तैयारी बिल्कुल करवा ही रहे हैं बेटा, RPSC College Lectureship की एक तैयारी अभी हम करा रहे हैं। रवि सैनी, एग्जाम तक नहीं मिलेगा कोर्स, कोर्स कंप्लीट हम पहले ही करा देंगे, फोर मंथ्स के अंदर आपको कोर्स कंप्लीट करा देंगे रवि बेटा, ठीक है। तो फोर्थ मंथ का सब्सक्रिप्शन है, उसके अंदर आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। शुभम, फिजिकल साइंस चलती है, ठीक है, फिजिक्स के अंदर भी आप।
प्रिपरेशन कर सकते हैं। Thank you Sampad. So once again now thank you. आपके, मुझे ऐसा लगता है कि आपके जितने भी डाउट्स मन में रहे हों rpsc के लिए, उसको काफी हद तक मैं सॉल्व कर पाया। फिर भी आपको और कोई डाउट है तो कमेंट्स में आप अपना डाउट जरूर पोस्ट करें ताकि मैं उसका आंसर या मेरी टीम उसको आंसर देने की कोशिश करेगी। जयपाल, नेट के यूनिट वाइज कोर्स वेबसाइट पर, IFAS की वेबसाइट पर अवेलेबल है, पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप उनको ले सकते हैं। कुछ यूनिट्स के बिल्कुल unit wise paid courses available है इस नवंबर तक। और थैंक यू अमला सोनेट, आप केरल से हैं, बस आप पूरे इंडिया से आप लोगों का प्यार मिल रहा है, इसीलिए IFAS इस कोरोना एंड पेंडेमिक पीरियड में भी आप लोगों के प्यार की वजह से, दुआओं की वजह से आप लोगों के साथ मिलकर डिफरेंट एग्जामिनेशंस में कोचिंग देने की कोशिश कर रहा है, फ्री क्लासेस लेने की कोशिश कर रहा है। Thank you everyone. हाँ जयपाल, जून के लिए वापस यूनिट वाइज कोर्सेज हम स्टार्ट करेंगे। So thank you, thank you everyone. बिल्कुल ट्वेंटी फर्स्ट एग्जाम से पहले भी मैं आऊंगा आपको ऑल द बेस्ट कहने के लिए, आपको एग्जाम में किन किन बातों को ध्यान रखना है, लास्ट मिनट आपको क्या गलतियां नहीं करनी है, उसके लिए भी मैं आऊंगा। फिजिक्स वाले सर भी आएंगे, केमिस्ट्री वाले सर भी आएंगे, मैथ्स में मैम आएगी, बताएगी कि आपको एग्जाम में किन बातों का ध्यान रखना है। ठीक है वेंकटेश्वर, बिल्कुल कर सकते हैं। उसके लिए आप एक बार IFAS के कॉन्टैक्ट नंबर 917, आपको जो भी इंफॉर्मेशन है ना, 9172266888 पर आप कांटेक्ट करें, है ना। वेंक-, और वेंकटेश आप तो हमारे स्टूडेंट रहे हैं, आपके लिए ऐसा क्यों नहीं करेंगे, जरूर करेंगे। बिल्कुल निकिता, दोनों की प्रिपरेशन एक साथ हो सकती है, पर अगर दोनों एक साथ करना चाहते हैं तो मेरी सलाह है पहले आप नेट का कोर्स सब्सक्राइब करें। नेट, क्योंकि सिर्फ rpsc प्रिपरेशन करें और नेट क्लियर नहीं हुई तो आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। नेट का कोर्स लें, उसके साथ लगभग 70% कोर्स तो rpsc का प्रिपरेशन हो ही जाता है। दीपिका, Rajasthan में ही कहीं पर एग्जामिनेशन सेंटर आएगा जहां आप अप्लाई करना चाहते हैं। So thank you, thank you everyone for your love. ठीक है, मिलते हैं जल्दी से। सब अपना ध्यान रखिएगा, कोरोना को मजाक में ना लीजिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा, फैमिली का भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो यूज फेस मास्क, अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहे, घर से जब जरूरत हो तभी बाहर निकले। Okay, thank you, thank you everyone.